दोस्तों, कल मैं आटा चक्की repair करने गया था तो वहाँ पर मैंने जब देखा तो कंट्रोलर का प्रॉब्लम लगा। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा तो देख लेना। तो उसमें मैंने पूरा डिटेल से भी बताया था किस तरीके से ना अगर माइक्रो कंट्रोलर आपका ख़राब हो जाता है तो आप काम चलाने के लिए डायरेक्ट कनेक्शन कर सकते हो। तो उसमें काफ़ी टेस्टिंग किया, लास्ट में कंट्रोलर का ही प्रॉब्लम निकल के सामने। तो कंट्रोलर को कल वही खोल लिया था मैंने और कस्टमर को भी दिखाया था, थोड़ा समझाया था। कहीं ना कहीं कस्टमर को सेटिस्फाई करना भी काफ़ी ज़रूरी था। अभी क्या है, कंट्रोलर में प्रॉब्लम क्या आया था उसमें आ, मैंने कल ही वीडियो में आपको बता दिया था, बट आज हम डीप यानी कि बहुत ही बारीकी से इसके फॉल्ट को ढूंढेंगे और इसको repair करेंगे। तो जब मैंने कल वीडियो में देखा था ये रिले है ना, एक जगह से यहाँ पर गली हुई थी। तो यहाँ पर रिले क्यों लगी हुई थी थोड़ा सा बता देता हूँ, जिन्हें समझ में आता है तो वो थोड़ा सा वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं, अगर जिन्हें समझ में नहीं आता है तो मैं थोड़ा सा पहले बताना चाहूँगा। जब हम किसी चीज़ को repair करते हैं उसके बारे में थोड़ा सा जानना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हमें एक चीज़ नहीं सीखनी, हमें सारी चीज़ें सीखनी रहती हैं। ज़रूरी नहीं कि आपको इसमें यही फॉल्ट है, फॉल्ट कुछ भी हो सकता है। ये कंट्रोलर है, आपकी चक्की के सारे फंक्शन को कंट्रोल करता है। इसको माइक्रो कंट्रोलर भी बोलते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है आपकी चक्की के सारे फंक्शन को चलाना। आपने गेहूं डाल दिया, डालते ही चक्की ऑटोमेटिक ऑन क्यों होती है? क्योंकि उसमें ये कंट्रोलर का ही हाथ होता है सबसे बड़ा। मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। हाँ, ये फंक्शन लगा हुआ रहता है अनाज को अंदर डालने के लिए, यानी कि ये मोटर सिंक्रोनस मोटर होती है, इसके ऊपर जैसे अनाज पड़ता है ऊपर इस तरीके से पर कुछ बर्तन सा रहता है, बर्तन सा उसके ऊपर आप अनाज भर देते हैं, गेहूँ कुछ भी हो अनाज भर देते हैं। तो जैसे ही आप उसमें अनाज डालते हैं तो यहाँ पर एक ये है और एक ये है, एक आईआर सेंसर है और एक फोटो डायोड है। ये दोनों है ना उस चीज़ को सेंस करते हैं, यानी कि उस जो भी चीज़ आपने डाली या फिर उंगली भी आप इस तरीके से रख लें तो उस चीज़ को सेंस करते हैं, हाँ कुछ ना कुछ यहाँ पर आया हुआ है इसके रास्ते में। तो जैसे ही वो सेंस करते हैं तो ये सिग्नल दे देते हैं आपके कंट्रोल को। ये पट्टी, ये इसी के साथ ये सेंसर किट है, तो ये पट्टी इसके साथ जुड़ी हुई रहती है, मतलब ये पट्टी में इतनी सारी वायर है नहीं इधर जुड़ी हुई रहती है। तो वहाँ से जैसे ही आपने कुछ अनाज डाला, ये सेंसर ने सेंस किया और इसको सिग्नल दे दिया कंट्रोलर को, आईसी को सिग्नल दिया। तो आईसी ने फिर क्या किया, इन रिले को ऑन कर दिया। असल में ये रिले स्विच का काम करती है। रिले एक ऐसा स्विच है जो सिग्नल के माध्यम से काम करता है। इस आईसी ने रिले को सिग्नल दिया, हाँ भाई ऑन हो जाओ, ठीक है, क्योंकि वहाँ से सेंसर ने, वहाँ पर सेंसर ने ना सेंस किया उस चीज़ को और सेंसर ने इसको आदेश दिया और आईसी ने इस पे काम किया, यानी कि कहीं ना कहीं पूरा मैनेजमेंट रहता है, ठीक है। तो रिले स्विच की तरह रहता है, एक रिले आपका इसका स्विच रहता है मतलब इस मोटर का, और एक रिले बड़ी वाली मोटर का। तो इस आईसी ने दोनों रिले को सिग्नल दे दिया, आप हाँ भाई ऑन हो जाओ, या कब ऑन होना है कब ऑफ होना है, ये सेंसर के यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिपेंड करता है। तो सारा लोड, दोनों मोटर का सारा लोड इस रिले पे होता है। जैसे किसी घर में देखा होगा ना आपने, कोई हीटर गीजर कोई चीज़ चलाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है ना, हीटर गीजर के ना मेन स्विच, जो मेन स्विच होता है वो ख़राब हो जाता है। क्यों? क्योंकि सारा लोड स्विच पे ही रहता है।
स्विच अगर कम एम्पियर का रहेगा या फिर स्विच में स्पार्क रहेगा तो स्विच ख़राब होता है, स्विच चेंज करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। वैसे ही ये इलेक्ट्रॉनिक स्विच रहता है, इसमें भी सबसे ज़्यादा लोड इसी में रहता है, यानी रिलेज में ही रहता है। तो इसीलिए यहाँ पर रिले कहीं ना कहीं रिले में ही फॉल्ट देखने के लिए ज़्यादातर आता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि जो सबसे पहला फॉल्ट है हमें रिले में चेक करना रहता है, क्योंकि ये जो एस एम पी एस है, ये, ये जो आई सी वाई सी है, ये सब हमारी इस ट्रांसफार्मर से ऑपरेट होती है, ठीक है। जो आपकी मोटर चल रही है, मोटर सिर्फ इन पे डिपेंड रहती है, मोटर इन दोनों पे निर्भर रहती है बस, और ख़राबी इस कंट्रोल में इन दोनों की सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। ये चीज़ मैंने आपको कंफर्म करवा दी है। अब आप ज़्यादा सोचेंगे नहीं, अब आप बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। बाकी मैंने आपको फंक्शन समझा दिया कौन सा कंपोनेंट किस तरीके से काम कर, मतलब ये पूरा किस तरीके से काम करता है। अब यहाँ पर करना क्या है, और एक एक चीज़ और बता दूँ, ये आपका अठारह से बारह से अठारह वोल्ट तक का ये ट्रांसफार्मर रहता है और यहीं से जो 220 वोल्ट इनपुट करती है उसी से ऑपरेट होता है, और ये आउटपुट में हमारा 12 से 18 वोल्ट तक देता है। और ये जो 18 वोल्ट है हमारा इधर पे जाता है, इधर पे एक हमारा ये देखिए 12 वोल्ट की एक रेगुलेटर रहती है अठहत्तर बारह, जो कि 12 वोल्ट बना के फिर आपकी ये आईसी को चलाती है, ठीक है। अगर आपका ये ट्रांसफार्मर ख़राब रहे, एक मिनट, अगर आपके ट्रांसफार्मर ख़राब रहे तो आपका ये सेक्शन काम नहीं करता है, ठीक है। तो आपको स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले इसमें कनेक्शन करता हूँ। कनेक्शन भी आपको मैंने ऑलरेडी बताए हैं, फिर भी आपको बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ रहता है, ये देखिए इसके जस्ट ऊपर लिखा हुआ है कि कौन सा किसका कनेक्शन है। देखिए जस्ट मैंने कनेक्टर के ही पास में सभी को रख लिया है। तो ये फेस न्यूट्रल, ये दोनों है ना फेस न्यूट्रल के हैं, यानी कि 220 वोल्ट यहाँ पर आपने देना है। और उसके बाद ये दोनों पॉइंट्स हमारे मोटर के हैं, यानी कि बड़ी मोटर जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जो आपकी मशीन पे लगी हुई मेन मोटर, और ये, ये आपके इसके, यानी कि सिंक्रोनस मोटर के, ये दोनों, ठीक है, ये दोनों सिंक्रोनस मोटर के। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर 220 वोल्ट देना है, तो मैं फटाफट से यहाँ पर कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली यहाँ पर मैंने कनेक्शन कर लिया है और यहाँ पर इसके जैसे कि मैंने आपको बताया था रिले ये जली हुई है। तो सबसे पहले हम वही टेस्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर चलिए इसको ऑन करते हैं। ऑन हो गया है एंड यहाँ पर टेस्ट करेंगे। वोल्टेज ड्रॉप टाइप की कर रही है और इधर इधर दो सौ बाईस तीस, ठीक है। मैंने कि इस सेक्शन में प्रॉब्लम आ रही है एंड यहाँ पर ये बंद हो गया। अभी तो ये बंद हुआ, वैसे तो उस टाइम पे then दिक्कत कर रहा था। एक बार मैं इसके यहाँ पर 12 वोल्ट चेक करूँगा और ट्रांसफार्मर की भी आपको वोल्टेज चेक करा के दिखा दूँगा। एक सेकेंड, अभी ओपन लाइन है तो थोड़ा सा सेफ्टी से करना है। इसको हमने 200 वोल्ट पे रख लेना है एसी पे। और ये जो है ना ट्रांसफार्मर की वोल्टेज आप देख सकते हैं ये रही अपनी ट्रांसफार्मर की वोल्ट सत्रह अठारह, जैसे हमने बोला था सत्रह अठारह वोल्ट का ही ट्रांसफार्मर रहता है ये, और एम्पियर थोड़ा सा कम रहता है। एंड और ये जो बारह वोल्ट का है ना, यहाँ पे लगा हुआ है रेगुलेटर, इसको भी हमने आपको चेक करवा के दिखाना है। तो इसके लिए हमें इसको डीसी पे रखना पड़ेगा और यहाँ पर बीच में हम रख लेते हैं ग्राउंड को, यानी कि नेगेटिव को, और यहाँ पर टेस्ट करवाते हैं तो ये आपकी बारह वोल्ट बना रहा है और यहाँ पर अठारह वोल्ट आपको मिलेगा, ठीक है। अभी ज़्यादा मिलेगा क्योंकि डीसी में आपको वोल्टेज ज़्यादा मिलता है, एसी में यहाँ पर बीस वोल्ट मिलेगा क्योंकि वहाँ वहाँ से आ रहे हैं अठारह वोल्ट, सत्रह अठारह वोल्ट के समथिंग आ रहा है, और आगे कैपेसिटर भी है तो उसमें भी स्टोर रहता है वोल्टेज। अगर आप जानना चाहते हैं कि यार एसी में कम और डीसी में ज़्यादा वोल्टेज क्यों दिखाता है, तो उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाए, उसे देख लेना। तो यहाँ पर देखिए वो कैपेसिटर जो स्टोर करता है वही वोल्टेज यहाँ पर शो कर रहा है बीस वोल्ट, और आउटपुट में आपको बारह वोल्ट मिल रही है, जो कि हमारी यहाँ पर आईसी के लिए चली जाती है वोल्टेज। ये जो आईसी लगी हुई है ना उसके लिए वोल्टेज चली जाती है। तो यहाँ पर आ, एक सेकेंड, ऐसा क्यों लग रहा है कि कुछ, इसको ऑफ करता हूँ, और यहाँ पर कुछ पॉइंट भी मुझे ड्राई लग रहे हैं। देखिए जहाँ जहाँ पे वो ड्राइनेस आती है वहाँ पे आप तो एक तो सोल्डरिंग कर लीजिएगा। चलिए इसको तो हमने सोल्डर कर लिया है। ये किस चीज़ का था? हाँ ये इसका था, ये मोटर, इसका ये प्रीसेट का। आपने प्रीसेट को छेड़ना नहीं है। प्रीसेट की, प्रीसेट होता इसलिए, प्रीसेट असल में यहाँ पर इसको मोटर की टाइमिंग के लिए होता है। अगर आप इसको कम कर देंगे तो मोटर जल्दी ही बंद हो जाएंगी अनाज ख़त्म होने के बाद, और अगर आप इसको बढ़ा के रखें तो थोड़ा ही देर तक चलेगी। तो इसीलिए प्रीसेट होते हैं, इनको छेड़िएगा मत। और बाकी कोई सोल्डरिंग ड्राई तो नहीं है, सोल्डरिंग ड्राई तो नहीं है, बाकी सब नहीं। चलिए हम रिले को एक बार निकाल के देखते हैं। अगर आप रिले को चेक भी करना चाहते हैं तो रिले आप इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं। देखिए ये जो है ना, एक रिले भी आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले एक रिले है हमारे पास, और रिले है ना इधर पे कॉइल वाला जो इसका पॉइंट रहता है, ये दोनों कॉइल के पॉइंट रहते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं ये कॉमन है और ये दोनों कॉइल के हैं इस तरफ। जिस साइड को तीन रहते हैं उस साइड के आप लास्ट के एक और दो, इन दोनों लेग आप इनको बारह वोल्ट दीजिए। अगर ये बारह वोल्ट की है तो, अगर पाँच वोल्ट की तो पाँच वोल्ट इसको दीजिए। तो ये रिले क्या है ना कट कट करने लगेगा, इससे कॉइल टेस्ट हो जाती है अपनी। ये बारह वोल्ट का है तो इन दोनों में हम बारह वोल्ट देंगे। तो अगर ये कट कट करती है तो रिले की कॉइल बिल्कुल सही है। बाकी स्विच के लिए आपको यहाँ पर टेस्ट करवा देता हूँ मैं आपको। पहले रिले के ही बारे में थोड़ा सा समझा दूँ, क्योंकि रिले पे एक वीडियो बना भी चुका हूँ, फिर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा सीखने के लिए। दो लेग होती है इसमें, नॉर्मल ओपन और नॉर्मल क्लोज। और एक तो आपकी ये इस तरीके से ना कनेक्टेड रहती है, और ये वाली जो है ना रिले जब स्विच करती है तब ये आपकी ऑन होती है। कैसे करती है मैं आपको स्विच बता देता हूँ। चलिए बारह वोल्ट का एक सोर्स है मेरे पास, उससे आपको रिले टेस्ट करवा के दिखा देता हूँ। ये देखिए एक सोर्स है बारह वोल्ट का, और एक यहाँ पर इस तरीके से टच करता हूँ, और जैसे मैं इसमें टच करूँगा तो इसकी जो है ना कॉइल स्विच कर देगी।
शायद आप सुन रहे होंगे, जैसे जैसे टच करते रहूँगा वैसे वैसे कॉइल है ना एक्टिवेट होगी और स्विच को ऑन करवा देगी। जब ये इस तरीके से स्विच ऑन होता है तो ये दोनों आपके चलने लग जाते हैं नॉर्मली क्लोज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आवाज़ रिले से आ रही है, इसका मतलब रिले हमारे से। इस तरीके से आप रिले को टेस्ट कर सकते हैं। तो जैसे रिले की ये ना, इसमें से तीन पिन आप देख लीजिए कि इस तरह तीन पिन, ये देखिए यहाँ पर ये तीन पिनें इस रिले की आ रही हैं, एक सेकेंड। तो इसमें आप टेस्ट कर सकते हैं इस तरीके से। रिले सही है, कट कट तो कर रही है, बट जली हुई तो स्पार्क करेगी करेगी बाद में, तो उसको अभी हम चेंज कर ही लेंगे। एंड दूसरी रिले को हम चेक करते हैं, तो दूसरी रिले का ये है पॉइंट, ये रिले भी सही है, रिले वो भी सही है, ये भी सही है, बट रिले कॉइल सही है, रिले सही नहीं है, रिले की कॉइल सही है, ठीक है, बट ये तो जली हुई है। मैं अभी आपको इसके अंदर का पॉइंट दिखाता हूँ। इसमें हमने ना जो रिले हम निकाल रहे हैं बिल्कुल मैचिंग की रिले डालनी है, उतने वोल्ट की डालनी है और उतने ही एम्पियर की हमने यूज़ करनी है। यहाँ पर देखिए 300 वोल्ट और 7 एम्पियर, यानी कि जो रिले है 7 एम्पियर का लोड ले लेती है और 300 वोल्ट मैक्सिमम, ठीक है। एंड यहाँ पर इसमें जो है 10 एम्पियर 240 वोल्ट, और बाकी यहाँ पर इसका डायग्राम बना के रखा हुआ है। एंड हम इसको निकालते हैं और दूसरी रिले को डालते हैं। तो इसको निकालने के लिए यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे डी सोल्डरिंग क्विक का। चलिए अभी फ़िलहाल पंप है तो पंप से ही हम इस्तेमाल करेंगे। तो इस रिले को निकाल के इसी हम दूसरी रिले डालेंगे बारह वोल्ट की, इस तरीके से। अगर आपको पंप चलाना नहीं आता है तो सिखा दूंगा, आप कमेंट कर देना। ये भी ठीक है, वैसे वायर तो काफ़ी खर्च होती है डिसोल्डरिंग में, तो आजकल पंप भी मैं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा सही है, बट ये पंप ज़्यादा इसकी एज नहीं है, पंप की ना एज नहीं है, ठीक है। ये डिसोल्डरिंग हो गया है हमारे रिले और इसको हम निकाल देते हैं कुछ इस तरीके से। ये देखिए ये जल जाती है, अंदर से लोड पड़ता है, हीट होके इसके अंदर की पत्तियां गल जाती हैं। रिले के बारे में डिटेल से जानने के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है, उसे आप देख लेना। तो आ, ये देखिए सेम पिन कॉन्फ़िगरेशन है इसका, और साइज़ को आप छोड़ दीजिए, बस इसके ऊपर है ना ये चीज़ें मैच करनी चाहिए, बारह वोल्ट मैच करना चाहिए, बारह वोल्ट क्योंकि ये रिले ऑपरेट हो रही है, और एम्पियर आप ज़रूर मैच कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप एम्पियर मैच नहीं करेंगे तो फिर आपको कहीं ना कहीं बाद में प्रॉब्लम आएगी, इसलिए एम्पियर ज़रूर देख लीजिए। मैंने आपको बता दिया एम्पियर का, ठीक है। ये सात एम्पियर की है एसी में, ऊपर एसी डीसी का निशान पूरा बना के रखा हुआ है। देखिए ये सिंबल हमारा एसी का रहता है, ये डीसी का रहता है। तो ये सात एम्पियर दो सौ वोल्ट एसी में लगभग सात एम्पियर का लोड ये ले लेती है, और दस एम्पियर का ये एक सौ पच्चीस वोल्ट एसी में ले लेती है।
और ये 12 एम्पियर 120 वोल्ट में ले लेती है, ठीक है, डीसी में। ये बारह दस एम्पियर अट्ठाईस वोल्ट डीसी तक इसमें लोड ले लेती है। तो डीसी में ज़्यादा एम्पियर का लोड इसके ये ले लेती है और एसी में सात एम्पियर तक ये लोड ले पा रही है। तो चलिए अब इसको हम लगाते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए फाइनली फिट हो गई है और इसको हम करते हैं सोल्डरिंग फटाफट से। तो इसमें कहीं ना कहीं रिले की ही प्रॉब्लम्स देखी गई हैं, क्योंकि ये रिले एक स्विच की तरह काम करता है और रिले को ऑपरेट करने के लिए ये पूरा जो कंट्रोलर है ना, ये रिले को ही ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर बनाया गया है और कुछ भी नहीं है, सिर्फ रिले ही चलानी है इस पूरे कंट्रोलर ने, यानी कि पूरा ये सर्किट रिले को चलाने के लिए बनाया गया है, रिले को स्विच, रिले स्विच को ऑटोमेटिक करने के लिए, मतलब सारा सेंसर का खेल है। ठीक है, रिले हमने यहाँ पर लगा ली है और आप यहाँ पर इसको सोल्डरिंग नहीं करना क्योंकि इसका कोई काम नहीं है, इसी इसी इस रिले के ना आ, इसी पॉइंट का काम है। ठीक है, चलिए अब मैं इसको कनेक्शन देता हूँ और आपको एक बार मैं टेस्ट करवा के दिखा देता हूँ। चलिए लाइव देख लीजिए आप, बिल्कुल ये देख लीजिए बिल्कुल। अब यहाँ पर हम इसमें सेंसर का किट लगा लेंगे कुछ इस तरीके से और यहाँ पर हम इसको चेक करते हैं। अब वोल्टेज वगैरह सब चेक करेंगे इसके, पहले इसको ऑन कर लेते हैं। ठीक है, ऑन कर लिया है और जैसे हम इसमें कुछ ऑब्जेक्ट डालेंगे, उंगली भी डाल देते हैं, मतलब उंगली भी इस तरीके से कर लेते हैं तो ये इस तरीके से ऑन हो जाएगा। और यहाँ पर ये मोटर जो है, ये मोटर की वायर के कनेक्शन हमारे इसके साथ होते हैं, इस वाले के साथ होते हैं। तो अभी यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मोटर की पंखुड़ी पे आप ध्यान दीजिएगा, मोटर चल रही है कि नहीं। ठीक है, आप ध्यान दीजिएगा उधर पे, ये देखिएगा अभी बंद हो गया, ऑन करते हैं और आप वहाँ पर ध्यान दीजिएगा चल रही है। ठीक है, दूसरी वाले में भी आप लगा सकते हैं, दूसरी वाले में भी ये काम कर रही है। ठीक है, तो अभी वोल्टेज भी चेक करवा के दिखा देता हूँ आपको। एसी में सेट करते हैं, ये देखिएगा अभी बंद हो गया, फिर से चालू करते हैं इसको, ये वोल्टेज, ये वोल्टेज। ठीक है, तो दोनों मोटर्स के लिए वोल्टेज जा रही है। अगर आपका किसी में वोल्टेज नहीं आ रही है तो उस साइड की आप रिले ट्रैक करके चेंज कर लो। आप सभी वीडियोस देखेंगे हमारी ना इससे रिलेटेड, तो आप इस कंट्रोलर को repair करना बहुत ही आसान तरीके से सीख जाएंगे। और बाकी आपको बता दिया है कि ट्रांसफार्मर की वोल्टेज ज़रूर चेक कर लेना। ट्रांसफार्मर की वोल्टेज आपको लगभग सत्रह अठारह वोल्ट मिलनी चाहिए एसी में, और इस रेगुलेटर में आप वोल्टेज चेक कर लेना। अगर ट्रांसफार्मर ख़राब है तो यहाँ पर ही ना ये सेक्शन काम नहीं करेगा, फिर फिर ये सेक्शन ही काम नहीं करेगा तो फिर आपका है ना फिर गड़बड़ हो जाएगी।
फिर ये रिले को नहीं चला पाएगा, फिर आपने डायरेक्ट करना पड़ेगा, माइक्रो कंट्रोल के बिना अपनी चक्की को चलाना पड़ेगा। ठीक है, फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, टेक केयर।